हिमाचल पर्देश सरकार के द्वारा पर्देश के स्कूलों में चलाई जा रही अखंड शिक्षय जोती मेरे स्कूल से निकले मोती योशना चोटी है लेकिन इसके बहतर परनाम दिखाई देने लगे हैं ये बात अपने ग्री स्कूल मोबी सेरी में मुख्य मंतरी के मीडिया सलाकार रोहित साबल ने कही रोहित राजकी बरिस मादेमिक पार्शाला मोबी सेरी के बाशिक पायतोशिक बित्रन समारों में बतार मुख्य अतिति पहुंचे स्कूल में पहुंचने पर उनका शॉल बर टोपी से सम्मानित किया गया सता साथ स्कूल प्रबंदन की तरब से उन्हें एक स्मृति चीन भी बेंट किया गया इसके उपरांत पार्शाला के मुख्या द्यापक ने बाशिक रिपोर्ट प्रस्तुत की इस दोरां स्कूली बच्चों के दोरा भिविन सांस्कृतिक कारेकरमा का अयोजिन भी किया गया मेधापी विद्यार्थियों को सम्मानित करने के उपरांत रुहत ने अपने संबोदन में कहा कि परदे सरकार के ये योजना कितनी महतपुरून है इसका अंदाचा उन्हें आज अपने ही स्कूल के बार्शिक शामरों में मुख्यति बन कर हुआ है उन्होंने कहा कि अखन शक्षर जोती मेरे स्कूल से निकले मोती योजना से स्कूलों के विकाश में काफी सहुग मिलेगा इसके साथ ही उन्होंने इस मौके पर मॉबी सेरी स्कूल के मंच को बढ़ा करने के लिए अपनी सैलरी से धनराशी देने की घुशना भी की रोहित ने कहा कि ये उनका अपना स्कूल है और यहां पर पढ़ने वाले बच्चों को हर सुद्दा मिलेगी इसके लिए प्रयास किये जाएंगे इसके साथ इस स्कूल से सम्दित अन्यस मस्याओं को भी रोहित ने परदेश के मुख्य मंतरी जैरम ठाकुर के समक्ष रखकर उनका निदान करने की बात भी कही स्कूल में जाए आज मैं भी इसी मेजा से आप पहुंचा हूँ इसलिए मैं पड़ी एक छोटा सा इनिशेटिव मैं भी आज यहां कहता हूँ अगरे प्रधांजी भी कहने प्रधानाचारे भी कहने थे कि स्टेज को थोड़ा बढ़ा करना है तो तो मैं नेता तो नहीं कि मेरे स्कूल के बच्चे आए इस मंच से कुछ नहीं सीख कर जाए तो यहां सीखने के लिए बहुत कुछ है